स्वागत है बच्चों आप सभी का आपके अपने चैनल Sanskrit ki pathshala में। आज हम class 6 के बच्चों के लिए फाइनल एग्जाम्स की रिवीजन लेकर के आए हैं। तो स्टार्ट करेंगे हम चैप्टर 7 से। इसमें हम एक बार सभी चैप्टर्स के एक एक पैसेज पढ़ेंगे और उसके ऊपर जितने भी क्वेश्चंस आपके बेस्ड हैं उस पैसेज में से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी को हम आपको करवाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके। तो स्टार्ट करते हैं। पहला आ, हमारा चैप्टर है बकस्य प्रतिकारः और इसका फर्स्ट पैराग्राफ एक बार जल्दी से रीड कर लेते हैं कि एकस्मिन् वने शृगालः बकः च निवसतः स्म, तयोः मित्रता आसीत्। कि एक वन में शृगाल और बगुला रहते थे, सियार और बगुला रहते थे, उन दोनों में मित्रता थी, तयोः मित्रता आसीत्। एकदा प्रातः शृगालः बकम् अवदत्। एक बार सुबह सियार ने बगुले से कहा, मित्र श्वः त्वं मया सह भोजनं कुरु, क्या तुम कल मेरे साथ भोजन करोगे? शृगालस्य निमंत्रेण बकः प्रसन्नः अभवत्। और सियार के निमंत्रण पर बगुला जो है प्रसन्न हो गया। तो अब इस पर देखते हैं कि इस पैराग्राफ के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस हैं वो कौन-कौन से बन सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस इस पैराग्राफ से आ सकते हैं। तो, तो अभी जो हमने पैसेज पढ़ा है उसके जो क्वेश्चंस हैं वो कौन से हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें आता है शृगालस्य। तो पहला क्वेश्चन कौन सा है इस पैराग्राफ से? तो पहला पूछा है एक पदेन उत्तरत, एक शब्द में ही इसका आपको आंसर करना है। तो क्वेश्चन है शृगालस्य बकस्य च मध्ये क आसीत्, कि शृगाल और जो बगुला था, सियार और बगुले के मध्य में बीच में क्या था? पहला प्रश्न है ये। तो क्या था उन दोनों के बीच में? अभी हमने पैसेज में पढ़ा कि क्या था उनके बीच में, मित्रता थी। तो अभी इसके आंसर आपको बताते हैं। भोजनाय निमंत्रण कः प्रसन्नः अभवत्, कि भोजन के निमंत्रण से कौन प्रसन्न हो गया था? तो कौन प्रसन्न हो गया था भोजन के निमंत्रण से? बगुला प्रसन्न हो गया था। तो क्या लिखेंगे? बकः। तो देखिए पहले का आंसर क्या हो जाएगा, हमने आपको अभी बताया कि उन्होंने पूछा था कि शृगाल और बगुले के बीच में क्या था, तो क्या था? मित्रता थी। और अगला आंसर था, क्वेश्चन था कि भोजन के निमंत्रण पर कौन प्रसन्न हो गया था, तो कौन प्रसन्न हो गया था? बगुला। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका।
तो अगला प्रश्न पूछा है पूर्ण वाक्य उत्तरत। तो इसका हो गया था मित्रता और इसका हो गया हमारा बकः। तो पूर्ण वाक्य उत्तरत में क्या है? वन वने कौ निवसतः स्मः, कि वन में कौन निवास करता था। और अगला प्रश्न पूछा है कि शृगालः बकम किम अवदत्, कि सियार ने बगुले से क्या कहा था। तो आंसर देखते हैं इनके। तो पहला प्रश्न था हमारा कि वन में जो है कौन निवास करते थे। तो वने शृगालः बकः च निवसतः स्म, कि वन में कौन निवास करते थे? वने शृगालः बकः च निवसतः स्म, कि वन में सियार और बगुला निवास करते थे। अगला प्रश्न पूछा था कि शृगालः बकम किम अवदत्, कि सियार ने बगुले से क्या कहा था। तो शृगालः बकम अवदत् मित्र श्वः तुम मया सह भोजनम कुरु, कि कल तुम मेरे साथ भोजन करना। तो इस तरह से आपको प्रश्नों के उत्तर जो है देने हैं। अगला प्रश्न करते हैं। देखिए अगला प्रश्न है यथा निर्देशम, कि जैसा निर्देश दिया गया है आपको उसी प्रकार से इसका उत्तर देना है। तो गद्यांशे आसीत इति पदस्य कर्ता पदम किम अस्ति, कि गद्यांश में जो अभी हमने एक पैसेज पढ़ा था उसमें जो आसीत शब्द आया है, इस शब्द का आपको कर्ता बताना है। तो कर्ता कौन होता है? जो कार्य कर रहा है। तो आ, इसका क्या उत्तर हो जाएगा? तो हम एक बार पैसेज फिर से देख लेते हैं जल्दी से। देखिए अब उन्होंने पूछा था कि आसीत इस पद का कर्ता पद पूछा था, तो यहाँ पे क्या है? आसीत, ये लिखा हुआ है आसीत, तो इसका कर्ता पूछा था। तो कर्ता क्या है? उसमें ऑप्शन में दिया हुआ है आपको शृगालः, बकः और मित्रता। तो आ, क्या है इसमें कि श्रृगाल और बगुले के बीच क्या थी? मित्रता थी। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? मित्रता। तो देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए पहले का उत्तर हमने देखा कि क्या हो गया? मित्रता। अगला पूछा है एकस्मिन वने, आगे आपको ब्लैंक दिया हुआ है, अस्मिन वाक्य विशेष्य पदम किम। विशेष्य बच्चों क्या होता है? विशेषण होता है जो किसी की विशेषता बताता है, और विशेष्य होता है कि जिसके बारे में, जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे कहते हैं विशेष्य। तो इसमें जो है पूछा है एकस्मिन वने, इस वाक्य में विशेष्य पद जो है क्या है? तो किसकी बात की जा रही है? वन की बात की जा रही है, तो इसमें विशेष्य क्या हो गया? वने। आगे है अगला क्वेश्चन, शृगालस्य निमंत्रण बकः प्रसन्नः अभवत्, कि सियार ने जब निमंत्रण दिया बगुला क्या हो गया? खुश हो गया था। अस्मिन वाक्य, इस वाक्य में अभवत जो है ये शब्द जो है इति क्रियापदम कर्ता कह कि इस क्रियापद का कर्ता जो है वो कौन है। तो इस क्रियापद का शृगालस्य निमंत्रण बकः प्रसन्नः अभवत्, कि कौन प्रसन्न हो गया था? तो कौन हो गया था? बगुला। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बकः। ये वाला उत्तर इसका सही हो जाएगा। इसमें मित्रता और इसमें आ गया था वने। तो इस तरह से हमने एक पैसेज जो है पहले उसकी हिंदी अनुवाद पढ़ा, हिंदी अर्थ किया उसका, और उसके ऊपर जितने भी क्वेश्चन आपके बनते थे वो हमने उस पैसेज के देखे। तो इसके बाद वाला पैसेज पढ़ते हैं पहले। तो ये थे उत्तर आपके तीसरे क्वेश्चन के। तो आगे अब नेक्स्ट हम इसका आगे पैसेज पढ़ते हैं। तो शुरू करते हैं आगे पैसेज। अग्रिमे दिने सह भोजनाय, अग्रिमे दिने सह भोजनाय शृगालस्य निवासम अगच्छत्, कि अगले दिन वह भोजन के लिए सियार के घर गया। कुटिल स्वभावः शृगालः स्थाल्यां बकाय क्षीरोदनम् अयच्छत्, कि जो दुष्ट स्वभाव वाला, कुटिल स्वभाव मतलब दुष्ट स्वभाव वाला जो सियार था, उसने बगुले को क्षीरोदनम जो खीर थी वो कैसे दी? स्थाल्याम, कैसे दी उसको? थाली में दी। बकम अवदत्त च, और बगुले से क्या बोला कि इस बर्तन में अस्मिन पात्रे आवाम अधुना सह एव खादावह, कि थाली में उसको खीर दे दी और कहा कि इस बर्तन में हम दोनों साथ ही खा लेते हैं। भोजन काले, जब भोजन के समय बकस्य चंचु, जो बगुले की जो चोंच थी, स्थालितः, चोंच थाली से भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं थी, अतः बकः केवलम क्षीरोदनम अपश्यत, इसलिए बगुला जो है केवल खीर को जो है देखता रहा। ये देखिए खीर को केवल ये देख रहा है। शृगालः तो सर्वम क्षीरोदनम अभक्ष्यत, और इस सियार ने सारी खीर खा ली। तो इसके ऊपर अब जो क्वेश्चन बनते हैं वो देखते हैं। तो अगला है, इसमें आपको एक पद में ही उत्तर देने हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है कुटिल स्वभावः कह, कि कुटिल स्वभाव का जो था वो कौन था? तो अभी हमने पढ़ा था कि कुटिल स्वभाव का कौन था? शृगालः, जो सियार था वो कुटिल स्वभाव का था, दुष्ट स्वभाव का था। अगला है बकः किम अपश्यत, कि बकः जो बगुला था वो क्या देखता रहा? तो अभी आपने हमने पढ़ा था क्या देखता रहा था वो थाली में खीर को देखता रहा था। तो इसका उत्तर हो जाएगा क्षीरोदनम। तो इसके उत्तर देख लेते हैं अब। तो देखिए पहले पैसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि पहला था प्रश्न कि कुटिल स्वभाव का कौन था? तो श्रृगालः। और अगला था कि वो बक, बगुला जो था वो क्या देखता रहा था? तो क्षीरोदनम। तो इस तरह से हम पैसेज के क्वेश्चंस जो है साथ साथ आंसर्स आपको दिखाते चलेंगे। अ, अगला आगे करते हैं पूर्ण।
अगला जो है ये है पूर्ण वाक्य उत्तर। कदा बकस्य चंचु स्थालितः भोजन ग्रहण समर्था न अभवत। कि कदा कब जो है बगुला चोंच से थाली से अपने जो थाली से भोजन ग्रहण करने में असमर्थ नहीं था। तो कब नहीं था? क्योंकि आ, क्यों क्या था? भोजन काल के समय जब था तब वह भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं था। तो कदा की जगह क्या आ जाएगा हमारा? भोजन काले। इसकी जगह आ जाएगा भोजन काले। अभी आपको आंसर भी दिखा देंगे इसके। आगे है शृगालः स्थाल्यां कस्मै शिरोदनम अयच्छत। जो सियार था उसने स्थाल्याम किसको जो है थाली में खीर को दिया था। सियार ने थाली में कस्मै किसे शिरोदनम अयच्छत जो खीर को दिया था। तो इसके उत्तर अब देख लेते हैं किसको दिया था, आपको पता ही है कि बकाए को, बगुले को। तो देखिए पहला पूछा था कि भोजन काल किस समय जो है कब जो है वो बगुले ने चोंच से जो है थाली से भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं था। तो भोजन काल के समय में बकस्य चंचु स्थालितः भोजन ग्रहण समर्था न भवत। अगला प्रश्न उन्होंने पूछा था कि श्रृगाल ने जो है जो सियार था उसने थाली में किसे जो है खीर जो है दी थी। तो श्रृगालः स्थाल्यां बकाए शिरोदनम अयच्छत, बगुले को खीर दी थी। तो इस तरह से आपको अगर हिंदी आपने पैसेज की, आपने चैप्टर की हिंदी अच्छे से करी है तो प्रश्न करने में आपको कोई भी कठिनाई नहीं होएगी। आगे क्वेश्चन करते हैं इस पैसेज का। तो आगे पूछा है यथा निर्देशम उत्तरत, की जैसा निर्देश दिया गया है वैसे वैसे आपको उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न पूछा है अतः बकः केवलम शिरोदनम अपश्यत। तो बगुला जो है केवल खीर को देखता रहा। अस्मिन वाक्य क्रियापदम किम, इस वाक्य में क्रिया जो है क्या है? तो इस वाक्य में क्रिया जो है क्या है देखना, कोई भी क्रिया तो आपको पता होगी कि क्या होता है। तो इस वाक्य में क्रिया क्या है? अपश्यत। तो कौन सा सही हो जाएगा? ग वाला जो है ये सही हो जाएगा। ये लिखा है ना शिरोदनम अपश्यत, वो केवल क्या देखता रहा? उसको खीर को देखता रहा। आगे है शृगालः तु सर्वम शिरोदनम अभक्ष्यत, और जो सियार था उसने सारी खीर खा ली। अस्मिन वाक्य कर्ता पदम किम, और इस वाक्य में कर्ता जो है कौन है? तो कर्ता कौन होता है? जो कार्य को करता है। तो किसने खाई थी खीर? शृगालः ने, सियार ने खाई थी, तो इसलिए उसका उत्तर हो जाएगा शृगालः। अगला क्वेश्चन है कुटिल स्वभावः अयच्छत। अस्मिन वाक्ये, इस वाक्य में विशेष्य पदम किमस्ति। अभी आपको ऊपर वाले पैसेज में बताया था कि विशेष्य क्या होता है, जिसके बारे में बात की जाती है, जिसकी विशेषता बताई जाती है, ठीक है। तो जिसकी विशेषता बताई जाती है उस जिसके बारे में बात की जा रही है उसे विशेष्य कहते हैं। तो कुटिल स्वभाव डैश अयच्छत। तो कुटिल स्वभाव कौन था? शृगालः था, सियार था, तो इसलिए इसका शृगालः उत्तर सही हो जाएगा। इसमें कौन सा उत्तर सही था? ऊपर वाले में सेकंड में जो था वो शृगालः सही था और इसमें था अपश्यत। तो इस तो अब हम इसका थर्ड पैसेज पढ़ते हैं। तो थर्ड पैसेज थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन इसको हम जल्दी से रीड कर लेते हैं। तो इसमें है कि शृगालेन वंचितः बकः अचिन्त्यत यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः तथा अहमपि तेन सह व्यवहरिष्यामि। कि सियार के द्वारा जो ठगा हुआ बदल बगुला था उसने सोचा यथा अनेन मया सह व्यवहारः, कि इसने मेरे साथ जैसा व्यवहार किया है मैं भी इसके साथ, तथा अहम अपि तेन सह व्यवहरिष्यामि, मैं भी इसके साथ वैसा ही व्यवहार करूंगा। एवं चिंतित्वा, ऐसा सोचकर सह शृगालम अवदत्, उसने सियार से क्या कहा, त्वम अपि श्वः, कि तुम भी कल जो है आ, सायं शाम को मया सह भोजनम करिष्यसि, कि मेरे साथ जो है भोजन करना। बकस्य निमंत्रण शृगालः प्रसन्नः अभवत्, बगुले के निमंत्रण से सियार जो है प्रसन्न हो गया। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासनं भोजनाय अगच्छत्, जब वो है उसके निवास पर उसके घर जो है भोजन के लिए गया सियार, तदा बकः संकीर्ण मुखे कलशे क्षीरोदनम अयच्छत्, तब उसने बहुत से पतले से मुंह वाले कलश में जो है उसको खीर परोसी। शृगालः च अवदत्, और सियार से कहा, मित्र आवाम अस्मिन् पात्रे सह एव भोजनम कुर्वः, कि हम दोनों इस पात्र में साथ ही भोजन करते हैं। बकः कलशात् चंचुआ क्षीरोदनम अखादत, और बगुले ने कलश से चोट से खीर खा ली। परंतु शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत, लेकिन जो सियार का मुख था वो इस कलश में नहीं आ सका। अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम अखादत, और इसलिए बगुले ने सारी खीर खा ली। शृगालः च केवलम ईर्ष्या अपश्यत, और वह केवल ईर्ष्या से देखता रहा। तो इसके क्वेश्चंस देखते हैं अब जल्दी से पैसेज के। तो पहला प्रश्न पूछा है, शृगालः केन प्रसन्नः अभवत्। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि आ, जो पहला प्रश्न है हमारा, शृगालः केन प्रसन्नः अभवत्। तो इसमें पूछा है कि सियार जो है आ, केन किस चीज़ से जो है प्रसन्न था? उसके निमंत्रण से प्रसन्न था, क्योंकि उसने उसको निमंत्रण दिया था घर पर आने का, इसलिए जो है सियार प्रसन्न था। तो पहला क्या क्या उत्तर हो जाएगा? निमंत्रण। अगला है कह सर्वम क्षीरोदनम खादति, कि किसने जो है सारी खीर जो है खा ली थी? तो किसने खाई थी अब की बार? अब की बार खाई थी बगुले ने। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? बकह, बकह क्षीरोदनम सर्वम क्षीरोदनम खादति। तो इसका उत्तर देख लेते हैं अब। तो देखिए पहला पूछा था कि आ, किस चीज़ से सियार जो प्रसन्न था, तो निमंत्रण से, और किसने सारी खीर खा ली थी? बगुले ने। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं अब।
अगला पूछा है, पूर्ण वाक्य में उत्तर है, इसको पूरे वाक्य में उत्तर देना है आपको। शृगालेन वंचितः बकः किम अचिंत्यत, कि अब जो है सियार जो है आ, कि सियार के द्वारा ठगे हुए बगुले ने क्या सोचा था? तो क्या सोचा था उसने कि जैसा इसने मेरे साथ किया है मैं भी इसके साथ वैसा ही करूँगा। ठीक है, और अभी इसका आंसर आपको दिखाते हैं। अगला है बकः शृगालाय कथम शिरोदनम अयच्छत, कि जो बगुला था उसने श्रृगाल को कथम कैसे जो है शिरोदनम खीर जो है वो दी थी। तो इसके दोनों के आंसर अभी देखते हैं। तो क्या था पहला क्वेश्चन कि श्रृगाल ने जो है वंचितः बकहम किम अचिंत्यत, जो सियार के द्वारा ठगे हुए बगुले ने क्या सोचा था? तो शृगालेन वंचितः बकः अचिंत्यत यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः, कि इसने जैसा मेरे साथ किया है तथा अहम अपि सेन तेन सह व्यवहरिष्यामि, कि मैं भी इसके साथ वैसा ही करूँगा। अगला प्रश्न था कि बकः शृगालाय कथम शिरोदनम अयच्छत, कि बगुले ने सियार को कैसे जो है खीर दी थी। बकः शृगालाय संकीर्ण मुखे कलशी, कैसा था वो? संकीर्ण मुख का कलश था, शिरोदनम अयच्छत, बहुत ही पतले मुंह वाले कलश में जो है सियार को खीर दी थी। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न अगर आप अपनी कॉपी में कर लेंगे तो एग्जाम जिस दिन होगा आपका तो उस दिन आपको मुश्किल नहीं होगी, बार-बार आपको वीडियो नहीं देखना पड़ेगा। तो आप ऐसा करिए कि इस चैप्टर के एक एक चैप्टर के हम आपको करवाएंगे सारे पैसेज, तो जितने भी हैं जैसे आज सेवन चैप्टर हम कंप्लीट कर लेंगे तो नेक्स्ट चैप्टर फिर उसके बाद करेंगे, तो वो सारे क्वेश्चंस आप अगर अपनी नोटबुक में कर लेंगे तो उससे आपको याद करने में बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारे प्रश्न आप अपनी कॉपी में ज़रूर कर लेना। तो अगला इस पैसेज में से अगला और क्वेश्चन देखते हैं कि यथा निर्देशम उत्तरत, कि जैसा निर्देश दिया गया है वैसा आपको करना है। तो अनेन मया सह डैश इति वाक्यांशे अनेन इति सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम, कि ये शब्द जो है अनेन, यह सर्वनाम पद किसके लिए प्रयोग किया गया है, कि किसके लिए कहा था उसने? कहा था कि जैसा इसने मेरे साथ बर्ताव किया है, तो किसने किया था गलत व्यवहार जो है किसने किया था? श्रृगालाय। तो इसका क्या उत्तर हो जाएगा? श्रृगालाय, सियार। तो ये अनेन किसके लिए आया है? इस सियार के लिए आया है। ठीक है, अगला है बकः संकीर्ण मुखे कलशे भोजनम अयच्छत, बगुले ने बहुत ही पतले मुंह वाले जो है कलश में भोजन दिया था। अत्र यहाँ कलशे इति पदस्य विशेषण पदम किमस्ति, इस पद का जो विशेषण है वो क्या है? तो कलश कैसा था, क्या विशेषता है उसकी? संकीर्ण मुखे, पतले मुंह वाला था, तो संकीर्ण मुखे जो है इसका उत्तर हो जाएगा। इस विशेष पूछा है ना इति पदस्य विशेषण पद, कैसी विशेषता है, कैसा है वो कलश? संकीर्ण मुख वाला, तो इसलिए संकीर्ण मुखे इसका उत्तर हो जाएगा।
आगे है आवाम भोजनम कुर्वः, अस्मिन् वाक्ये क्रियापदस्य किं वचनमस्ति? आवाम, ये पूछा है कि आवाम भोजनम कुर्वः, इस वाक्य में क्रियापद जो क्रिया है वो किम वचनम अस्ति, वो कौन से वचन में है? तो कौन से वचन में है हमारी क्रिया जो है, कार्य क्या है? आवाम भोजनम कुर्वः, कि हम भोजन करें। तो कौन से उसमें हो गई है वचन, कौन सा वचन है ये? द्विवचन। ठीक है, तो उन्होंने उसने कहा था कि जब बगुले ने उससे कहा था सियार से कि चलिए हम भोजन जो है वो करते हैं, तो इसमें भोजन करना, तो किस कौन सी क्रिया वो हो गई इसमें, वचन हो गया, इसमें है द्विवचन। ठीक है, तो अगला पैसेज पढ़ते हैं अब जल्दी से। तो ये लास्ट रह गया है हमारा बस। शृगालः बकं प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत्, कि सियार ने बगुले के साथ जैसा व्यवहार किया, अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतिकारम् अकरोत्, कि उसने भी वैसा ही व्यवहार करके उससे क्या लिया था, प्रतिकार मतलब बदला ले लिया था। उक्तम अपि कहा भी गया है, आत्मदुर्व्यवहारस्य फलम, जो अपने दुर्व्यवहार का फल जो है वो कैसा होता है, भवति दुखदम, दुखदाई होता है। तस्मात् सद्व्यवहर्तव्यम, और इसलिए सुख चाहने वाले मानव को मानवेन सुखैषिना, अगर कोई मानव सुख चाहता है तो आ, सुख चाहने वाले मानव को अच्छा व्यवहार, सद्व्यवहार्तव्यम, अच्छा व्यवहार ही करना चाहिए। तो इस अब इनके जो क्या प्रश्न बनते हैं इस पैसेज के, ये जो दो लाइनें दी हुई हैं और ये जो दिया हुआ है श्लोक, तो इसके कौन कौन से प्रश्न बनते हैं वो देखते हैं। तो क्या प्रश्न है पहला, एक पद में उत्तर देना है। बकः किम अकरोत्, बगुले ने क्या किया था? तो बगुले ने क्या किया था अब तो आपको पता चल गया होगा कि उसने बदला ले लिया था, तो प्रतिकारम उत्तर हो जाएगा इसका। अगला है दुर्व्यवहारस्य फलम कीदृशं भवति, अगर हम किसी के साथ दुर्व्यवहार करते हैं, बुरा व्यवहार करते हैं, तो उसका फल जो है कैसा होता है, दुखदम होता है, दुखदाई होता है। तो इसके अब उत्तर दिखा देते हैं आपको। तो देखिए पहला जो है प्रतिकारम हो गया कि उसमें पूछा था कि बकः किम अकरोत्, कि बगुले ने क्या किया था, बदला ले लिया था, प्रतिकारम। और दुर्व्यवहारस्य फलम कीदृशी भवति, कि दुर्व्यवहार का फल जो है कैसा होता है, दुखदाई होता है, तो दुखदम। ठीक है, तो अगला प्रश्न करते हैं जल्दी से। तो अगला प्रश्न पूछा है, बकः शृगालं प्रति कथम प्रतिकारम अकरोत्, बगुले ने सियार से किस प्रकार जो है, कैसे जो है वो बदला लिया था। तो कैसे बदला लिया था कि उसको, उसके साथ भी वैसा ही व्यवहार करके उससे बदला ले लिया था। और कस्य फलम दुग्धम भवति, और किसका फल दुखदाई होता है, आत्म दुर्व्यवहारस्य, कि अपने दुर्व्यवहार का फल जो है दुखदाई होता है। तो इसके उत्तर देख लेते हैं अब जल्दी से।
तो देखिए, पहला शृगालः बकम प्रति यादृशम व्यवहार कर अकरोत्, कि उसने उसके साथ जैसा व्यवहार किया था बगुले ने भी उसके साथ वैसा ही व्यवहार करके उससे बदला जो है ले लिया था। और अगला प्रश्न पूछा था कि दुर्व्यवहारस्य जो कस्य फलम दुग्धम भवति, कि किसका फल दुख दुखदाई होता है? आत्म दुर्व्यवहारस्य, कि अपना जो है व्यवहार, अपने दुर्व्यवहार का फल जो है वो कैसा होता है? दुखदाई होता है। ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। तो अगला प्रश्न है, यथा निर्देशम उत्तर, जैसा निर्देश दिया गया है आपको वैसा ही करना है। मानवेन सुखैषिन अन्यो विशेषण पदम किम, कि मानवेन सुखैषिनः, इसमें जो है विशेषण पद जो है कौन सा है? तो विशेषण किसे कहते हैं? आपको बार बार बताया, जो किसी की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सुखैषिणः। तो सुखैषिणः क्या है यहाँ पर? विशेषता बता रहा है किसकी? मानव की, कि अच्छा व्यवहार करने, सुख चाहने वाले मानव जो है उसको अच्छा व्यवहार करना चाहिए। आया था अभी लास्ट लाइन में हमारा, तो मानवेन सुखैषिणः, तो क्या सुखैषिणः इसका विशेषण है। अगला है सद्व्यवहारः इति पदस्य विलोम पद किम। विलोम क्या होता है? किसी का उल्टा शब्द, विपरीत भी कहते हैं, विलोम भी कहते हैं। तो सद्व्यवहार का क्या हो जाएगा? दुर्व्यवहार। ये तो बहुत आसान था। अगला क्या है? आत्म दुर्व्यवहारस्य फलम भवति दुग्धम, कि अपने व्यवहार का फल जो है कैसा होता है? दुखदाई होता है। तो अत्र भवति इति क्रियापदस्य कर्ता पदम किम, कि यहाँ पर जो है भवति इति क्रियापदस्य, इस इस भवती का क्रियापद का कर्ता जो है वो कौन है? तो क्रिया का कर्ता पद कौन है? किस चीज़ का फल जो है दुखदाई होता है? आत्मदुर्व्यवहारस्य फलम, क्या दुखदाई होता है? उसका फल। तो इसलिए यहाँ पर पूछा है कि इति क्रियापदस्य भवती जो क्रिया है इसका कर्ता पूछा है, इसका कर्ता पूछा है। तो आ, क्या चीज़ जो है आ, उन्होंने कहा है कि अगर अपने व्यवहार का जो क्या दुखदाई होता है तो क्या होता है? फलम। तो फल जो है इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार सारे उत्तर हम आपको फिर से दिखा देते हैं। तो देखिए ये था पैसेज वन के आंसर है ये, आ, उत्तर पहला और दूसरे का, और ये है फर्स्ट पैसेज के जो थर्ड क्वेश्चन था उसका आंसर है। ये सेकंड पैसेज जो था उसके आंसर है आपके। ये थर्ड क्वेश्चन जो था पैसेज टू का, और ये पैसेज थ्री था गद्यांश तीन उसके आंसर हैं, और ये क्वेश्चन नंबर थ्री था पैसेज थ्री का, ये पैसेज फोर के आंसर्स हैं, और यहाँ पर ये ख़त्म होता है। तो यहाँ पर बच्चों हमारा जो चैप्टर था बकस्य तो ये वाला चैप्टर जो था बकस्य प्रतिकारः, इसके हमने जो है सारे पैसेज पढ़ लिए और इनके प्रश्न भी, जितने भी प्रश्न बनते थे पैसेज वन से, टू से, थ्री से, जितने भी पैसेज और फोर, ये जो लास्ट की लाइन थी, इनसे जितने भी पैसेज बनते, चार पैसेज से जितने भी प्रश्न बन रहे थे वो सभी हमने कर लिए। अब आपको ये करना है, इन सभी को अपनी कॉपी में कर करके प्रैक्टिस करनी है, नोटबुक में करके, और अपने एग्जाम में अच्छे नंबर लेकर के आने हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो।